दोस्तो नमस्कार मैं आपका दोस्त इंजिनर कुमार मनी सौगत करता हूँ आपके यूटूब चैनल जॉब इंडिया में दोस्तो जॉब इंडिया को अभी आपने सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को सेयर कर दो BTE UP सेमेश्टर परिच्छा 2021 जिहां दोस्तों बहुती बड़ी खबर निकल के आ रही है BTE UP से प्रेक्टिकल नहीं, सिर्फ वाइबा होगा 21 जुलाई की सबसे बड़ी खबर, साथ हम आपको प्रूब भी दिखाने वाले है इसमें दोस्तों, दो सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है आप लोग देख सकते हैं Polytechnic अगले आदेश तक समेश्टर परिच्छाएं अस्तगित कर दी गई है साथ ये practical के नाम पर सिर्फ वाइवा होगा तो बिल्कुल आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है जो आपका यहाँ पर समेश्टर परिच्छा है अभी उससे अस्तगित कर दिया गया है और अब आप लोगों का जो है सिर्फ वाइवा होगा तो ये आपके लिए बड़ी खबर आज 31 जुलाई की बिल्कुल आफिसली खबर चलिए आपको जो है आफिसली न्यूज पर लेकर चलते हैं बिल्कुल दोस्तों पूरी न्यूज मैं आपको रीट करके बताऊंगा तो हमारे साथ बने रहिए और जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो तो अभी दोस्तों आप लोग यहां पर देख भी सकते हैं पॉलिटेक्निक अगले आदेश तक सेमेश्टर परिच्छाएं अस्तगित लखनो पॉलिटेक्निक की सेमेश्टर परिच्छाओं को अगले आदेश तक अस्तगित कर दिया है यह परिच्छाएं 22 जुलाई से शुरू होनी थी अब पॉलिटेक्निक से अउनलाइन परिच्छा कराने का आदेश दिया है गौरत लब है कि पॉलिटेक्निक के दूसरे चोथे वा छटे समेश्टर की परिच्छाएं 22 जुलाई से तीन पालियों में आउनलाइन होनी थी मगर विभाग ने कोरोना संकरमण के मद्दे नजर इसके लिए कोई तयारी नहीं की आखिरकार मंगलवार को विभाग ने कॉलेजों को अगले आदेश तक परिच्छा अस्तगित किये जाने का पत्र जारी कर दिया अब कॉलेजों को पुरिगात्मक परिच्छा कराने का आदेश दिया है विभागी सचीव सुनील सोनकर ने सभी कॉलेजों को 1 से 30 तक पुरिगात्मक परिच्छा का आदेश दिया है राजकी वा सहायता प्राप्त कॉलेजों को अपने अस्तर से और निजी कॉलेजों को नोडल अधिकारी की देखरेक में परिच्छा करानी होगी राजकी पॉलिटेकनिक संस्थानों के परधानाचार को नोडल अधिकारी बनाया गया है आगर यहाँ पर देखिए प्रक्टिकल के नाम पर सिर्फ होगा वाईवा कोरोना की वज़े से पॉलिगात्मक परिच्छा में प्रक्टिकल कराने के नाम पर केवल वाईवा ही होगा ऐसे में विद्यार्थी कहीं से भी ऑनलाइन परिच्छा दे सकेंगे हिवेट पॉलिटेकनिक के प्रिंसिपल डांक्टर यूसी बाजपेई ने बताया कि पहली बार हो रहा परिगात्मक परिच्छा के लिए कई बदलाव किये गए हैं जो सिच्छक जिस विशे को पढ़ाते हैं उनसे उस विशे के छात्रों की परिगात्मक परिच्छा नहीं ली जाएगी यह दोस्तों बड़ी खबर निकल के आ रही है आप लोग यहां पर देख सकते हैं काफी चेंजिंग किया गया है और आप लोगों का सिर्फ ओनलाइन वाइवा होगा यह होगा 21 जुलाई से 30 जुलाई तक इसके बाद ही आप लोगों का समस्टे परिच्छा होने वाली है तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो जरू बताईएगा कोई भी कोस्टन कोई भी इंफार्मेशन नीचे आप लोग कमेंट कर दो थेंकि दोस्तों